Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Class 12 की जो आपकी विस्टास बुक है उसका last chapter memories of my childhood की समरी एंड कुछ important question and answers. Summary start करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका चैप्टर है टू पार्ट्स में, दो छोटी-छोटी स्टोरीज जो कि दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट पार्ट है the cutting of my long hair और सेकंड पार्ट है we too are human beings. तो सबसे पहले हम cutting of my long hair की समरी डिस्कस करेंगे एंड then हम we too are human beings की समरी डिस्कस करेंगे। So let's begin with the summary of the cutting of my long hair. The story begins with Zitkala's first day in the boarding school, Carly's Indian School. तो ये जो स्टोरी है, ये जो ऑथर है जिटकला सा, उसकी रियल लाइफ इंसिडेंट्स पे बेस्ड है, उसका खुद का पर्सनल ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट है। तो ये स्टोरी जिटकला सा हमारी ऑथर की है और इनका पहले दिन स्कूल में होता है। और कौन सा स्कूल है ये? एक बोर्डिंग स्कूल है जिसका नाम है Carly's Indian School. It is a school opened for native Indian girls where they are trained to leave behind their own culture and become part of the American culture. तो ये एक ऐसा स्कूल है जहाँ पे इंडियन गर्ल्स आती हैं और पढ़ती हैं, और यहाँ पर उनको ज़बरदस्ती उनको ऐसा ब-, बोला जाता है कि अपने पुराने कल्चर्स भूलो और अमेरिकन कल्चर में उनको कन्वर्ट कराया जाता है ज़बरदस्ती। Zitkala describes that she really felt bad when a shawl is taken off of her shoulders by the school authorities before entering into the dining hall. तो उनके स्कूल में एक डाइनिंग हॉल है, तो जिटकला बताती कि मुझे बहुत ख़राब लगा कि जब मैं ब्रेकफास्ट के लिए डाइनिंग हॉल में लाइन में अंदर जा रही थी तो मेरे शोल्डर्स पे एक शॉल थी, उन्होंने मेरे शोल्डर्स से शॉल खींच ली स्कूल की अथॉरिटीज़ ने। तो कहती मैंने शॉल पहनी हुई थी क्योंकि मुझे ये डिसेंट लगता है, मुझे अच्छा लगता है, लेकिन क्योंकि उनको मुझे वेस्टर्न अमेरिकन कल्चर में मुझे ढालना था, उन्होंने मेरे शोल्डर्स से शॉल उतार दी। तो कहती है मुझे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। She also wonders about the other Indian girls agreed to wear tight clothes which were not decent according to her, as their whole body shape could easily be seen. तो वो कहती है कि मेरे अलावा वहाँ जो दूसरी इंडियन गर्ल्स थी उनको देख के मुझे बहुत अजीब लग रहा था क्योंकि वो बहुत टाइट कपड़े पहनी हुई थी जो कि बहुत इनडिसेंट खराब लग रहे थे और उन्हें कोई फर्क भी नहीं पड़ रहा था। तो कहती है ये सब देख के मुझे बहुत अजीब लग रहा था। Even their hair was cut short, which according to the author was not good. Her mother had told her only a coward's or a mourner's hair should be shaved off. तो ऑथर बताती हैं कि मेरी मदर ने मुझे बताया था कि उन्हीं के बाल कट करे जाते हैं जो कावर्ड होते हैं, यानी कायर होते हैं, जो लड़ाई में, जंग में, वॉर में हार जाते हैं, तो उनके एनिमीज जो उनके दुश्मन होते हैं वो जीत को सेलिब्रेट करने के लिए उनके बाल काट देते हैं। तो जो कावर्ड्स, जो कायर होते हैं उनके बाल काटे जाते हैं, या तो जब किसी की डेथ हो जाती है, जब हम फ्यूनरल में जाते हैं तब उन लोगों के बाल कट किए जाते हैं।
तो अकॉर्डिंग टू जिटकला सा, उनकी ऑथर ने और जिटकला सा की मदर ने ये बताया था कि कावर्ड्स और जो मॉर्नर्स यानी कि फ्यूनरल में जब हम जाते हैं तब उन लोगों के बाल काटे जाते हैं। जब वो स्कूल में आई तो उन्होंने देखा कि स्कूल अथॉरिटीज ज़बरदस्ती उनके लंबे लंबे लॉन्ग बाल काटना चाहती हैं, तो उनको बहुत अजीब लगा। क्यों? क्योंकि उनकी मदर ने उनको बताया था कि कावर्ड्स और मोर्नर्स के बाल काटते हैं, इसीलिए जिटकला सा की बिल्कुल इच्छा नहीं थी कि वो अपने बाल काटें। Later on, Zitkala and other girls were taken to the dining hall where she was keenly noticed by a pale-faced woman for not following the table manners. फिर थोड़ी देर बाद जब वो स्कूल में डाइनिंग हॉल में उनको ले जाया गया अंदर ब्रेकफास्ट के लिए, तो उनको एक बहुत डेंजरस सी पेल फेस वुमन, एक ऐसी औरत, अजीब सा उसका पीला सा चेहरा था, वाइट कलर के बाल थे, वो कंटिन्यूसली जिटकला सा को घूर घूर के देख रही थी। क्यों? क्योंकि वो टेबल मैनर्स फॉलो नहीं कर पा रही थी। पहला दिन तो उसको पता नहीं था कि किस बेल पे बैठना है चेयर पे, किस बेल पे आपको खाना स्टार्ट करना है, कब बेल बजेगी आपको रुकना है, उसको ये पता ही नहीं था। तो वो बहुत सारी मिस्टेक्स करी थी, जिस जब ये पेल फेस वुमन उसको नोटिस करी थी कि बहुत सारी मिस्टेक्स कर रही है। Judwin, another Indian girl, tells her that the pale-faced woman has decided to cut her hair. Zitkala revolts back as she does not want to look like a coward or a mourner. तो ब्रेकफास्ट में जाने से पहले अर्ली इन द मॉर्निंग सुबह को एक और इंडियन गर्ल थी जूडविन, उसने बताया जिटकला को कि ये जो पेल फेस वुमन है ये तुम्हारे लॉन्ग हेयर को कट करना चाहती है। और जिटकला ने रिवोल्ट किया अगेंस्ट गई उस बात के कि नहीं, मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं करूंगी, क्योंकि ना ही मैं मोर्नर हूँ, ना ही मैं कावर्ड, ना ही मैं कायर हूँ, मैं बिल्कुल भी अपने बाल इन लोगों को कट नहीं करने दूंगी। She hides herself under a bed in some room upstairs. Everyone starts searching for her and finally she is caught. तो जिटकला क्या करती है, चुपचाप एक कमरे में जाके एक बेड के नीचे छुप जाती है ताकि कोई उसे देखे ना। लेकिन किसी तरह इन स्कूल की अथॉरिटीज ने उस कमरे तक पहुंच गए और बेड के नीचे देखा तो जिटकला वहां बैठी थी। उन्होंने जिटकला को ड्रैग करते हुए, खींचते हुए नीचे लेके गए और उसको एक चेयर से बांध दिया। She is tied up and cut her and hair is cut down. और बांध के जिटकला के बाल काट दिए गए। जिटकला ने बहुत कोशिश करी, चिल्लाया, रोई, उन लोगों को नाखून मारे कि कैसे भी वो उसे छोड़ दें, लेकिन उन्होंने ज़बरदस्ती उसको चेयर से बांध दिया और उसके हेयर शिंगल कर दिए, यानी कि कट कर दिए। She felt so depressed and humiliated with this. She is reminded of her mother who would have confronted her during this hard time. वो बहुत ह्यूमिलिएटेड यानी बहुत अशेम्ड, शर्मिंदा महसूस कर रही थी क्योंकि वो एक अलग कल्चर से थी, उसको इन सब की आदत नहीं थी और सब लोग उसे घूर घूर कर देख रहे थे। वो लिटरली डिप्रेशन में आ गई थी और बहुत दुखी फील कर रही थी और अपनी मॉम को याद कर रही थी क्योंकि वो एक बोर्डिंग स्कूल में थी।
अगर इस टाइप की कोई हार्ड टाइम, कोई मुश्किल समय होता था तो उसकी मॉम हमेशा उसको कन्फ्रंट करती थी, यानी उसको कंफर्टेबल फील कराती थी, उससे डिस्कस करती थी प्रॉब्लम्स। लेकिन यहाँ पे इतनी मुश्किल समय पर जब उसके साथ ऐसा हुआ, उसके साथ उसकी मॉम नहीं थी और ना ही कोई सिंगल सोल, एक इंसान भी नहीं आया जो उसके साथ डिस्कस करे और उसको कंफर्टेबल फील कराए। At the end she feels that she is treated like an animal. और आखिरी में उसे ऐसा लगता है कि उसे उस एनिमल की तरह ट्रीट करा जा रहा है या उस पपेट, उस कठपुतली की तरह ट्रीट किया जा रहा है जिसको जैसा बोला जा रहा है जहाँ पे उसको वो करना पड़ रहा है। एक तरीके से उसकी पूरी फ्रीडम छिन गई थी स्कूल में। So this was all about एक हार्श चाइल्डहुड मेमोरी जिटकला सा के बारे में, जो डिफरेंस ऑफ कल्चर की वजह से है। ओके, यहाँ हमारी फर्स्ट पार्ट की जो समरी है वो खत्म होती है। अब इस चैप्टर की जो सेकंड पार्ट है we too are human beings, उसकी समरी हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे the story is written by Bama. अब इस स्टोरी की जो ऑथर है वो कौन है? एक लेडी है जिसका नाम है Bama, who is one of the characters in the story. और ये भी बामा की रियल लाइफ इंसिडेंट्स है। बामा की भी बचपन की एक ऐसी हार्श रियलिटी, एक हार्श एक्सपीरियंस है जो वो यहाँ इस चैप्टर में शेयर करेंगी। तो वो खुद भी एक कैरेक्टर ही है स्टोरी में, क्योंकि उसके रियल लाइफ इंसिडेंट्स पे बेस्ड है। She is a little cheerful girl who loves to observe things taking place in a street. तो ये एक ऐसी बच्ची है थर्ड क्लास में, बहुत अच्छा लगता है इसको कि जब ये घर स्कूल से अपने घर जाए तो रास्ते में जो भी स्ट्रीट आती है वहाँ पे चीज़ों को ऑब्जर्व करना, देखना, वहाँ पे जो भी फंक्शंस एंड शोज चलते रहते हैं कि जो भी स्टॉल्स लगे खाने पीने के, ये सब इसको देखना बहुत अच्छा लगता है। She says though it takes me only 10 minutes to reach home from her school, but she takes about 30 minutes to reach her home from the school. She then explains the reasons behind it. वो कहती है स्कूल से घर जाने में मुझे सिर्फ 10 मिनट लगते हैं, लेकिन क्योंकि रास्ते में इतनी सारी अट्रैक्शंस है, इतनी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, तो मुझे एटलीस्ट आधे घंटे से एक घंटा लगता है, क्योंकि मैं आराम से टहलते हुए, टाइम वेस्ट करती हुई, हर चीज़ एंजॉय करते हुए, देखते हुए फिर घर जाती हूँ। She says when she is on her way to home, she sees a monkey performing and a snake charmer doing some acts with his snake, which was very interesting for her. तो वो कहती है जब मैं घर वापस जाती हूँ तो मैं बंदर का शो दिखते, दिखता है, एक स्नेक चार्मर यानी वो इंसान जो बीन बजा के स्नेक को डांस कराता है, वो वाले एक्ट्स, वो वाले शोज चलते हैं सड़क पे, तो ये सब मैं देखने रुक जाती हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये सब बामा बता रही हैं। Then there was a cyclist who was cycling from past 3 days. There was one famous temple which had a big bell and a tribal man who sells clay beads, needles, etc. She also comes across various snack stalls. तो वो कहती हैं कि एक साइकिल चलाने वाला शो भी होता है, वो आदमी 3 दिन तक कंटिन्यूस साइकिल चलाता है। एक बड़ा सा मारियाटा टेम्पल है जहाँ पे एक बहुत बड़ा बेल है, वहीं मंदिर के बाहर प्रसाद बन रहा है, पोंगल नाम की डिश बन रही है, बहुत सारे स्नैक्स हैं, फ्राइड फिश वहाँ लोग तल रहे हैं और अलग-अलग खाने पीने की मिठाइयों की दुकानें हैं जिसको देख के इसको बहुत अच्छा लग रहा है बामा को।
Then she explains about how various political parties come to her street to give lectures. As she proceeds further, she saw a landlord sitting and watching his workers work in the field. तो कहती है कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस, नेता, मंत्री स्टेज बना के वहाँ खड़े हो जाते हैं और माइक पे लेक्चर्स देते, प्रचार करते। तो कहती है मैं वहाँ भी खड़े हो जाती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। फिर कहती है फिर एक बार मैं जब स्कूल से घर वापस जा रही थी तो मैंने देखा कि एक लैंडलॉर्ड, एक ज़मींदार आदमी जो अपर क्लास का था, वो बैठा हुआ था अपनी, अ, अपने एक, अ, स्टूल पे और सारे वर्कर्स को फील्ड पर काम करते हुए देख रहा था। She then saw an old man of her community handling a snack pack in a very strange manner and then offering to the landlord. She finds it so amusing that she bursts out into a laugh. फिर उसने देखा कि उनकी कम्युनिटी का, यानी कि एक लो क्लास का एल्डरली मैन, ओल्ड मैन, एक खाने के पार्सल को बहुत अजीब तरीके से पकड़ के, खाने का पार्सल इस तरीके से था, फॉर एग्जाम्पल उसमें एक रस्सी अटैच करी हुई थी उसने, और उसने इस रस्सी की मदद से, उसने एक रस्सी की मदद से इस पार्सल को पकड़ा हुआ था और उस लैंडलॉर्ड को खाने को दे दिया। उसको लगा कितना अजीब इंसान है, ऐसे इतनी दूर से पार्सल को पकड़ा हुआ है, फट जाएगा, गिर जाएगा खाना इसमें से। तो वो सोची कि कितनी अजीब तरीके से पकड़ा हुआ है, और ये देख के वो बहुत वो हंसी। He then tells her, on reaching home she narrates it to her elder brother and starts laughing. He then tells her the real truth about being from a low caste and that she that the upper caste do not like the presence or touch of low caste as this would make them impure. बामा ने ये सब देखा, हंस के घर चली गई और अपने बड़े भाई को बताया कि मैं अभी भी ऐसा देख कर आई हूँ, एक आदमी बड़े अजीब तरीके से ऐसे स्ट्रिंग से खाने को पकड़ के उस लैंड लैंडलॉर्ड को दिया। उसके भाई को ये बात सुन के बिल्कुल हंसी नहीं आई। वो कहते हैं कि देखो, उसको सच्चाई बताते कि देखो जो लैंडलॉर्ड्स हैं वो अपर कास्ट के लोग हैं और हम लोग लोअर कास्ट के लोग हैं। अगर हमने उनको टच किया या उनके खाने की किसी चीज़ को टच किया तो वो ये समझेंगे कि हमने उनके खाने को अशुद्ध कर दिया, इम्प्योर, पल्यूट कर दिया, इसीलिए वो लोग हमसे दूर रहते हैं और हमसे इस तरीके से बिहेव करते हैं। She finds it so disgusting that she grows angry over the upper caste people. ये सुन के बामा को बहुत गुस्सा आया और उसको वो कहती है कि वो ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं हम लोगों के बारे में। कहती है खाने का पैकेट जो था वो तो बनाना लीव्स में पैक था, फिर ऊपर से पार्सल पैक किया हुआ था, तो कैसे हमने छुआ, कितनी दूर से स्ट्रिंग से पकड़ के वो ला रहा है। He then suggests her to study hard so as only this, uh, this could earn her respect. She works as per his suggestions and becomes topper of her class. This not only earns her respect but many friends too. तो उसके भाई ने उसको समझाया कि देखो बेटा, हम ऐसी कम्युनिटी में रहते हैं जहाँ upper caste and lower caste के बीच में फ़र्क है। अगर तुम्हें इस दुनिया में, समाज में रिस्पेक्ट चाहिए तो तुम्हें बहुत पढ़ाई करनी पड़ेगी, इतना एजुकेटेड बनना पड़ेगा कि लोग खुद तुम्हारे आगे पीछे अपनी मर्जी से घूमें।
और इसकी जो ये बातें थी बड़े भाई की, वो बामा के दिमाग में बहुत बैठ गई और स्ट्रॉन्ग इंप्रेशन दिया। बामा ने बहुत मेहनत करी, पागलों की तरह दिन और रात उसने पढ़ाई करी और वो अपने क्लास की टॉपर बनी। इस वजह से सारे बच्चे उसके दोस्त तो बने ही बने और उसके आगे पीछे घूमने लगे और उसके, उसको रिस्पेक्ट करने लगे। सो, बच्चों, यहाँ पे हमारे दोनों पार्ट्स की समरी खत्म होती है। Now let's begin with some important question and answers. First question, the two accounts that you read are based on two distinct cultures. What is the commonality of theme found in both of them? जो दो अकाउंट्स, जो दो स्टोरी आपने पढ़ी, पहली the cutting of my long hair and दूसरी we too are human beings. ये जो आपने पढ़ी है दो अलग-अलग कल्चर्स पे बेस्ड है, यानी पहली स्टोरी दो कल्चर्स इंडियन और वेस्टर्न कल्चर्स पे बेस्ड है और दूसरी untouchability upper caste and lower caste पे बेस्ड है। इसमें से कोई कॉमनलिटी, कॉमनलिटी यानी कोई दोनों स्टोरीज में कोई ऐसी चीज़ है जो आपको कॉमन लग रही कि हाँ दोनों में ये चीज़ सेम है, और अगर है तो वो क्या है। The autobiographical accounts covered under the memories of childhood are by the two women from socially marginal-, marginalized sections in two different cultures of the world. तो ये जो दोनों स्टोरीज हैं ये दो लड़कियों के ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट है, यानी कि उनका रियल लाइफ एक्सपीरियंस है। उन्होंने रियलिटी में ये चीज़ अपने बचपन में फेस करी थी। In the first story, the author describes how she became victim of the social discrimination when she was badly treated by the European staff of the school because she was a Native American. तो पहली स्टोरी में ऑथर बताती है कि कैसे वो एक अमेरिकन थी और वो एक यूरोपियन स्कूल में पढ़ने गई और दो अलग-अलग कल्चर्स की वजह से उस यूरोपियन स्टाफ ने उसके साथ कितना बुरा व्यवहार किया और उसके बाल काट दिए। She feels so humiliated when her shrug is removed from her shoulders and her hair was shingled. In her culture, shingled hair was a symbol of being a coward. तो वो बताती है कि हमारे कल्चर में बाल काटना एक कायर की निशानी है। कहती है उन्होंने मेरे बाल काट दिए और मेरे शोल्डर पे जो मेरा श्रग था जिससे मैंने अपने शोल्डर्स कवर करके रखे थे, कहते हैं वो खींच के मेरे यहाँ से निकाल दिया। तो ये सब चीज़ों से उसको बहुत ह्यूमिलिएटेड फील हुआ, यानी कि बहुत इंसल्टेड फील हुआ। In the second story, Bama describes the social discrimination faced by the low caste in India. Second story में जो ऑथर है बामा, वो क्या बताती है कि ये सोशल डिस्क्रिमिनेशन यानी जो upper caste and lower caste में जो भेदभाव है इंडिया में, वो कैसे उसने फेस किया। She, she being a student of third standard was forced to face the harsh reality of untouchability when she saw an old Dalit man carrying food packet by strings as it was meant for an upper caste man. तो कहती है मैं एक छोटी सी बच्ची थी, थर्ड स्टैंडर्ड में पढ़ती थी और इतनी सी उम्र में अनटचेबिलिटी, छुआछूत की इस डिस्क्रिमिनेशन के बारे में मैंने देखा, सुना और एक्सपीरियंस किया और ये देखा कि कैसे एक ओल्ड मैन एक अपर क्लास के मैन के लिए खाने का पैकेट स्ट्रिंग यानी धागे से दूर से दे रहा है, जैसे कि हम उसके खाने को गंदा कर देंगे।
Although both the stories are set in different parts of the world, but still they have a similar theme. वो कहते हैं ये दोनों स्टोरीज दुनिया के अलग अलग कोने में हुई है, एक यूरोपियन कंट्रीज में, एक इंडिया में, लेकिन फिर भी इसमें एक चीज़ कॉमन है। They show the hardships and sufferings of the marginal communities in different parts of the world. वो दिखाते हैं कि कैसे मार्जिनल कम्युनिटीज, जो लो कास्ट के लोग होते हैं या जो कम स्तर के लोग होते हैं, वो कितने सफ़र करते हैं, यानी कितना सहते हैं, चाहे वो दुनिया के किसी के भी कोने में हों, लेकिन कई सारी चीज़ों उन्हें सहनी पड़ती हैं जो कि वो कभी डिजर्व नहीं करते। तो ये चीज़ कॉमन है दोनों स्टोरीज में। Question number two, it may take a long time for oppression, oppression यानी कि unjust treatment, to be resisted, but the seeds of rebellion यानी कि रिवोल्ट, किसी चीज़ के अगेंस्ट जाना, are sowed early in life. तो क्वेश्चन कह रहा है कि किसी चीज का अनजस्ट ट्रीटमेंट यानी कि आप अगर किसी के साथ अनजस्ट यानी दुर्व्यवहार कर रहे हो, यानी यू आर ऑप्रेस्ड, दुर्व्यवहार कर रहे हो किसी के साथ, वो चीज तो लाइफ में लॉन्ग टाइम तक इंसान सहता है, ठीक है, लेकिन आप जब इससे रेजिस्ट करते हो, जब इस बिहेवियर के अपोज करते हो, अगेंस्ट जाते हो, जो रेबेलियन के सीड्स हैं वो बचपन में अर्ली लाइफ में ही बो दिए जाते हैं। जैसे कि जो बामा थी, उसको लाइफ में बाद में जाके पता चला कि मैं, कि हम लोग अनटचेबल हैं, हम लोग दलित हैं, छोटी कास्ट के, लेकिन उसने उससे पहले ही ये चीज़ें फील करना, एक्सपीरियंस करना स्टार्ट कर ली थी कि लोग हमसे दूर भागते हैं। तो बहुत ही बचपन में, अर्ली इन द लाइफ, ये जो नेगेटिव फीलिंग्स का जो बीज है ये बच्चों में बो दिया जाता है और बाद में वो फिर पूरी लाइफ ये बिहेवियर फील करते हैं और एक्सपीरियंस करते हैं। Do you agree that injustice in any form can not escape being noticed even by children? तो क्या आप इस बात को एग्री करते हैं कि किसी भी तरीके का दुर्व्यवहार या अनजस्ट बिहेवियर बच्चों की नज़रों तक से भी नहीं भागता, यानी बच्चे भी जो इतने एक्सपीरियंस नहीं होते लाइफ में, वो ये सारी चीज़ें नोटिस करते हैं बहुत छोटी उम्र से ही। तो yes, it is true that injustice in any form can not escape being noticed even by children. छोटे बच्चे भी कैसा भी अनजस्ट बिहेवियर है वो बच्चों की नज़रों से भाग नहीं सकता, बच्चे देख सकते हैं और फील कर सकते हैं। This we have seen in both the stories we have read, और दोनों स्टोरीज से हमें पता चलता है जो अभी भी हमने पढ़ी है। In the first story, when Judwin told Zitkala that the authorities have planned to shingle their hair, Zitkala decides to rebel. Judwin says that the authorities are strong, we have to agree with them. But Zitkala hides herself when she is found out. She kicks and scratches them wildly.
तो पहली स्टोरी में जो जिटकला की फ्रेंड जूडविन है वो उसको बताती है कि लोग तुम्हें ढूंढ रहे हैं तुम्हारे बाल कट करने के लिए, तो वो रिबेल करती है, यानी रिवोल्ट करती है, गुस्से में आती है कि नहीं मैं ऐसा नहीं करूंगी, और वो छुप जाती है। लेकिन फिर भी वो लोग ज़बरदस्ती उसको ढूंढ निकालते हैं और उसके हेयर शिंगल कर देते हैं, यानी कट कर देते हैं। इनफैक्ट उसने रिवोल्ट किया, उसने बहुत चिल्लाई, वो रोई, वो छुप गई, उसने उन लोगों को स्क्रैच किया, नाखून मारे, लेकिन फिर भी उन लोगों ने उसके साथ ऐसा किया। तो उसने ये चीज़ फील करी कि मेरे साथ ऐसा गलत होने वाला है, तो उसने रिवोल्ट किया, यानी कि इस बिहेवियर की वजह से एक बच्चे के दिल में किसी के अगेंस्ट जाने का बीज बो दिया। Finally she is tied up in a chair and her hair is cut down, और फाइनली उसको चेयर से बांध के उसके बाल काट दिए जाते हैं। सेकेंड स्टोरी में जो बामा की स्टोरी है, As a child finds it very funny to see an old man carrying a snack pack by strings. Her brother tells her that they being Dalits cannot touch food meant for upper caste as this will pollute them. तो सेकंड स्टोरी में बामा एक आदमी को देखती कि कितने अजीब तरीके से स्ट्रिंग से वो खाना दे के आ रहा है अपर कास्ट वाले लोगों के लिए। वो बहुत हंसती और घर जाके अपने भाई को ये बताती है। तो भाई ने उसको एक्सप्लेन किया कि वो लोग एक दलित हैं, यानी लो क्लास के लोग हैं, इसीलिए अपर क्लास के लोग उनके साथ ऐसा बिहेव कर रहे हैं। और अपर क्लास के लोगों को लगता है कि अगर उन्होंने लोअर क्लास वालों ने उनका खाना टच किया तो उनका खाना पल्यूट हो जाएगा, यानी कि इम्प्योर, गंदा हो जाएगा। Bama gets angry on hearing this. She at once makes a decision of snatching the vadais from the upper caste man who according to her did nothing and still treats Dalits badly. तो बामा रिवोल्ट करती, बामा को गुस्सा आता है, वो उसके अंदर ये नफरत का बीज बो गया, यानी कि डाल दिया। कैसे? इस बिहेवियर की वजह से अपर क्लास वालों की। वो कहती है मैं अभी के अभी जाऊंगी और जो खाने की डिश है वड़ाइस, उस लैंडलॉर्ड के हाथ से छीनूंगी और टच करके आ जाऊंगी कि ले मैंने तेरे वड़ाइस को और फूड आइटम्स को टच कर लिया, हो गई गंदे, तो क्या गंदे हो जाएंगे? तो इस तरीके का बिहेवियर एंगर बामा शो कर रही थी। Her brother diverts her anger towards the studies, which makes her topper of her class. All this proves that above said that children are not notice the injustice but also show their anger. उसके भाई ने उसके गुस्से को शांत किया और उसे बोला कि तुम पढ़ाई पे ध्यान दो और तुम सक्सेसफुल बनोगे तो ये सब लोग खुद ब खुद अपने आप तुम्हारे पीछे आएंगे और तुम्हारे फ्रेंड्स बनेंगे। उसने एग्जैक्टली ऐसा किया और ऐसा हुआ भी। इन सब चीज़ों से, दोनों स्टोरी से ये प्रूव होता है कि जो बच्चे होते हैं वो भी हर चीज़ नोटिस करते हैं, उनके अंदर भी इमोशंस हैं और वो अपने साथ होने वाले अनजस्ट बिहेवियर यानी ना इंसाफी जो है वो फील कर सकते हैं और उस पर रिएक्ट भी करते हैं और रिस्पॉन्स देते हैं। Question number 3, Bama's experience is that of a victim of the caste system. जो बामा का एक्सपीरियंस था वो कास्ट सिस्टम का था, यानी कि वो एक शिकार बन गई थी कास्ट सिस्टम की, क्योंकि वो लो कास्ट की थी इसलिए उनके साथ ये गलत बिहेवियर हो रहा था। What kind of discrimination does Zitkala Sa experience depict? तो जिटकला सा किस, किस कैसा डिस्क्रिमिनेशन, कैसा भेदभाव एक्सपीरियंस कर रही थी? What are their responses to their respective situation? और दोनों का, जिटकला का और बामा का, दोनों का क्या रिस्पॉन्स था, क्या उन, उनका एक्शन था, रिस्पॉन्स था, जो बिहेवियर उनके साथ किया गया। तो Zitkala Sa was ill treated by the European school. Zitkala Sa को इल ट्रीट यानी बुरी तरीके से बिहेव किया गया उसको यूरोपियन स्कूल अथॉरिटीज ने, क्योंकि वो एक नेटिव अमेरिकन थी। और जैसे कि स्टोरी में बताया गया है कि उसने मोकैसिन्स यानी कि वो सॉफ्ट शूज पहने हुए थे, उससे वो छीन लिए गए थे एंड उसके श्रग, जो उसके शोल्डर पे जो श्रग था वो भी उससे छीन लिया गया था। तो ये सारी चीज़ों से उसको बहुत इंसल्टेड फील हुआ और एंड में तो उसके बाल भी कट कर दिए गए। तो ये सारी चीज़ें जिटकला ने फेस करी हैं। In Zitkala's culture, only a coward's hair were cut down and girls did not wear indecent clothes as they were considered immodest. तो जिटकला के कल्चर में क्या होता था कि सिर्फ कायर लोग बाल काटते थे और ऐसे टाइट कपड़े पहनना, बिना श्रग के कपड़े पहनना बहुत इनडिसेंट माना जाता था और यूरोपियन अथॉरिटीज जबरदस्ती उससे ये सारी चीजें करवाना चाहते थे। She was even pointed out for not following the table manners. All this took away her confidence and she was left in tears. क्योंकि वो पहला दिन था स्कूल में, उसको टेबल मैनर्स भी नहीं पता थे, तो वो बहुत सारी गलतियां करी थी। तो ये सारी चीज़ों की वजह से वो बहुत रोई और उसके अंदर का काफ़ी कॉन्फिडेंस भी गिर गया था। But when she grew up, she, with the power of education, wrote articles against the Carlisle Indian School and their discrimination with the Native Americans. लेकिन जिटकला ने यहाँ हार नहीं मानी, उसने पढ़ाई करी, एजुकेशन की मदद से, यानी कि पढ़े लिखे होने की मदद से वो बड़ी हुई, सक्सेसफुल बनी और जिस बोर्डिंग स्कूल में वो पढ़ती थी, कार्लेस इंडियन स्कूल, उस वहाँ होने वाले डिस्क्रिमिनेशन यानी भेदभाव के बारे में उसने आर्टिकल्स लिखे, बड़े-बड़े न्यूज़ में उसने रिपोर्ट्स लिखी उनके बारे में। ऑन दी अदर साइड, दूसरी तरफ अगर हम बामा की बात करें तो उसने भी बहुत हार्डवर्क किया, बहुत पढ़ाई करी और वो भी क्या बनी, बहुत फेमस राइटर बनी और उसने भी कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट, ये कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के बारे में उसने भी कई सारी चीज़ें अपनी राइटिंग्स में लिखी। So here we can say that though both the women, women belong to different periods of time and different parts of the world, but used education as their tool to fight against the discrimination. तो यहाँ हम डेफिनेटली ये बात बोल सकते हैं कि दोनों औरतें, चाहे जिटकला हो चाहे बामा हो, दोनों, दोनों की स्टोरी अलग-अलग टाइम की है और दुनिया के अलग-अलग कोनों में उन लोगों ने ये चीज़ फील करी और एक्सपीरियंस किया, लेकिन दोनों ने सोल्यूशन एक ही निकाला, वो है एजुकेशन यानी पढ़ाई का। उन्होंने पढ़ाई लिखाई करके अपने आप को इतना एजुकेटेड, अपने आप को इतना काबिल बनाया कि वो बहुत फेमस हुई और बचपन में जो उनके साथ जो गलत हुआ उसके बारे में उन्होंने बड़े होके, फेमस होके चीज़ें लिखी और दुनिया को बताया कि ये सारी चीज़ें प्रिवेल हुई हैं और सोसाइटी को अवेयर किया कि ऐसा हो रहा है और ऐसा अब फर्दर आगे दूसरों के साथ नहीं होना चाहिए। तो एजुकेशन एक बहुत पावरफुल टूल था जो दोनों ने यूज किया।
So children, here we come to the end of the session. I hope आपको दोनों पार्ट्स की समरीज एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे। आप चाहो तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हो। अगर आपको यूट्यूब पर नहीं मिल रहे हैं तो आप गूगल पे जाइए, हमारी वेबसाइट www.magnetbrains.com पे आप जाइए और जैसे ही आप जाएंगे इस तरीके का एक पेज आपके सामने आ जाएगा जहाँ सारी क्लासेस मेंशन है, class 12, 11, 10th, 9th and so on. For example आपको क्लास 11 के इंग्लिश वीडियोस देखने तो आप क्लास 11 पर क्लिक करिए। जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये इंग्लिश का ऑप्शन है जो मैं पढ़ाती हूँ। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके की सारी लिस्ट ऑफ चैप्टर्स आपके सामने आ जाएंगे जो मैंने अब तक पढ़ाई हैं। कह लीजिए आपको इलेवेंथ की हॉर्नबिल बुक का first chapter the portrait of a lady का इंट्रोडक्शन देखना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो आई होप बच्चों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर यूट्यूब पर आपको वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो इजीली वेबसाइट से आप कैसे एक्सेस कर सकते हैं। और एक चीज़ जो आपको बिल्कुल नहीं भूलनी वो है do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक लिए stay tuned, bye bye and take care.